लेकिन फिर भी बेहनों के द्वारा राखी के त्योहार के लिए घरों से निकल कर राखियां खरीदी जा रही हैं और इस पार चायना मेड राखियों के बज़ाए अपने देश में बनी हुई राखियां बाजार में उपलवध हैं जिने बहने भी बहुत पसंद कर रही हैं हलांकि करोना महमारी चली हुई है लेकिन फिर भी युप्तियां राखियां खरीदने के लिए दिल्चस्बे दिखा रही हैं और इस तुरान शोशल डिस्टेंसिंग का भी पूरा ख्याल रखा जा रहा है युप्तियों का कहना है कि राखिय के लिए पूरे तयारी की जा रही है और साल भर राखिय त्योहार का इंतजार रहता है राखी खरीद रही युक्तियों का कहना है कि करोना के चलते शोशल डिस्टेंचिंग का ख्याल रख रहे हैं और करोना से बचाप करके ही खरीदारी कर रही है राखी लेने आई थोड़ा से निकलाएं बाहर हम भी तोड़ा सोशल डिस्टेंसिंग और यह भी जिरूरी है इस तेवार को लेके हर बार की तरह काफी एक्साइट्मेंट रहती है, बहुत इंतिजार रहता है सभी बहनों को, कि राखी बाद ली जाये अपने अपने भाईों को पर इस बार थोड़ा करोना के वज़े से तोड़ा डर भी है मन में तो जैसे राखी लेने आ रहे हैं मार्केट आ रहे हैं तो थोड़ा डर भी रह रहा है और बाकी राख्यों में भी हम प्रेफरेंसी दे रहे हैं कि जो हमारी अपनी बनी हुई राख्या हैं जो डोरियों वा है जी तरह हमारे यहां इंडिया नहीं आल वर्ड में तो क्षोब बैनों को इंक तबार रहता है कि हर साल हमने राक्य वादने उन्हें और इसका वतल यह होता है कि यह धागे वान नहीं कि बात आए पर ऐसा कुछ निहीं यह भाई बैन का प्यार होता है जो हमारी रख्षा के विहार वल आगी रहते। मेना मोनिका